हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ कि रोज़ की तरह आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज की वीडियो भी होने वाली है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको बताए हैं काफ़ी सारे ऐसे स्मार्ट टिप्स एंड ट्रिक्स जिसकी मदद से बिना एक रुपया खर्च किए आपके घर के सारे काम बिल्कुल फ्री में हो जाएंगे। तो फिर चलिए बिना देरी के वीडियो देखना शुरू करते हैं। वीडियो ज़रा सी भी पसंद आए तो रोज़ की तरह लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, पहली टिप आती है हमारी ये बेकार पड़ी हुई बॉटल्स की। हम सबके घर में ना अक्सर इस तरीके की छोटी या बड़ी बॉटल्स आ जाती है, कभी फ्रूटी की, कभी माज़ा की या किसी भी कोल्ड ड्रिंक की। और ये जब खाली हो जाती है ना तो इन बॉटल्स को हम बेकार समझकर फेंक देते हैं, क्योंकि ये थोड़ी छोटी होती हैं, इनका ऐसा कोई यूज़ तो होता नहीं है। अक्सर कुछ बॉटल्स को तो हम यूज़ कर लेते हैं, लेकिन जो ये छोटी छोटी बॉटल्स होती है ना, इनको हम यूज़ नहीं करते। तो इन्हें फेंकने की जगह आप बहुत ही बढ़िया इसका जुगाड़ बना सकते हैं। तो मेरे पास ये जो बेकार पड़ी हुई बॉटल थी, इसके ढक्कन पर मैंने कर दिए हैं करीबन पाँच से छः छोटे छोटे छेद। अब इसका यूज़ हम कैसे करेंगे ये आपको देखना है। दोस्तों, मैंने यहाँ पर लिया है सेव बनाने के लिए ये बेसन का घोल। सेव बनाने के लिए दोस्तों अक्सर हमें मशीन की ज़रूरत पड़ती है और जिसके लिए हमें पैसे खर्च करने पड़ते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको इन बेकार पड़े हुए कबाड़ को यूज़ करके सेव बनाने की मशीन बना सकते हैं, जिसके लिए आपको एक रुपया भी खर्च नहीं करना पड़ेगा। मतलब बाहर से मशीन लाने का जो झंझट है ना वो बिल्कुल ख़त्म, और उन पैसों को आप बिल्कुल बचा सकते हैं। तो सबसे पहले ये सारा घोल इस बेसन का मैं इसमें डाल देती हूँ। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से हम बिना किसी मशीन को खरीदे सिर्फ इस बेकार पड़ी हुई बॉटल से बिल्कुल बाज़ार जैसी सेव बना सकते हैं। तो यहाँ पर तेल है बिल्कुल गर्म और मैंने बॉटल की मदद से इसमें सेव बनानी शुरू कर दी है। तो आप देखेंगे कि जो सेव आप बाज़ार से ख़रीदते हैं या फिर मशीन खरीद कर लेकर आते हैं घर पर सेव बनाने के लिए, उसके लिए आपको मशीन ख़रीदनी नहीं पड़ेगी, किसी तरीके का आपको एक रुपया भी खर्च नहीं करना पड़ेगा और आप बेकार पड़ी हुई बॉटल्स की मदद से बिल्कुल बाज़ार जैसी सेव बना सकते हैं। बस आपको सेव बनाते वक्त एक बात का ध्यान रखना होगा कि गैस की फ्लेम को आपको मीडियम रखना है और ज़रा सा इसका कलर चेंज होता है तुरंत आपको इसको बाहर निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल क्रंची हमारी सेव बनकर तैयार हुई है। अगली टिप हमारी आती है दोस्तों इस तरीके की हरी मिर्च को लेकर। हम जब कभी भी हरी मिर्च खरीद कर लेकर आते हैं ना, तो कई लोगों की जो हरी मिर्च है वो बहुत ही ज़्यादा कुछ ना तेज़ होती है, जिसकी वजह से उनके हाथों में जलन होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि कई लोगों के जो हाथ होते हैं उनकी स्किन काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होती है और इस तरीके से जब हम मिर्च काटते हैं तो हमारे हाथों में जलन होना शुरू हो जाती है। अब लेकिन मिर्च तो हमें हर सब्जी में डालनी पड़ती है, हर घर में यूज़ होती है, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, एक छोटा सा तरीका है जिसे अपनाकर आप अपने हाथों की जलन को शुरू होने से पहले ही ख़त्म कर सकते हैं। यानी कि अगर आप इस चीज़ को यूज़ करते हैं, इस ट्रिक को यूज़ करेंगे तो आपके हाथों में कभी जलन नहीं होगी और आप बिल्कुल बढ़िया तरीके से बहुत ही आसानी से इस हरी मिर्च को भी काट पाएंगे। तो आपको करना ये है कि कोई भी रिफाइंड ऑयल या फिर सरसों का तेल, इन दोनों में से कोई भी एक ऑयल आपको लगा लेना है अपने हाथों पर। उसके बाद आपको मिर्च काटना शुरू करना है। तो आपका जो रोज़ का झंझट वाला ये काम है ना, जिसमें आपको बड़ी दिक्कत होती है क्योंकि कई लोगों की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है, तो उन लोगों को ही ये ट्रिक यूज़ करनी है। अगर आपके हाथों में किसी तरह की जलन नहीं होती है तो आपको ये ट्रिक यूज़ करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर जलन होती है तो आप इस ट्रिक को ज़रूर से फॉलो कीजिएगा और आप देखेंगे कि आपके हाथों में किसी भी तरीके की कोई भी जलन नहीं होगी। बस आपको करना ये होगा कि मिर्च काटने से पहले अपने हाथों के ऊपर रिफाइंड ऑयल या फिर सरसों का तेल एक बार बस अप्लाई कर लेना है। उसके बाद आपका काम हो जाएगा बेहद आसान। दोस्तों, अक्सर हम सभी को ये आर्टिफिशियल गोल्ड ज्वेलरी पहनने का बहुत ज़्यादा शौक होता है, क्योंकि हम जो असली गोल्ड होता है ना, कई बार वो पहन नहीं पाते, क्योंकि आजकल का जो माहौल है वो कुछ ऐसा है कि अगर आप पहन कर बाहर निकलेंगे ना तो कोई भी छीन कर भाग जाएगा या खो जाएंगे। तो हमें इस बात का हमेशा डर लगा रहता है, जिसकी वजह से हमें ये आर्टिफिशियल गोल्ड की ज्वेलरी कैरी करनी पड़ती है। लेकिन इसमें भी एक प्रॉब्लम हमें तब आती है कि जो ये आर्टिफिशियल गोल्ड होता है ना, कई लोगों को ना इससे बहुत ही ज़्यादा एलर्जी होती है। यानी कि अगर वो इस तरीके का नेकलेस पहनते हैं आर्टिफिशियल, तो उनके ना गले के आसपास दाने हो जाते हैं। तो अगर आपको भी इसी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है आर्टिफिशियल ज्वेलरी कैरी करने में, पहनने में, तो आप इस ट्रिक को ज़रूर से ध्यान से देखिएगा। या फिर अगर आपको आर्टिफिशियल गोल्ड के जो झुमके होते हैं उन्हें पहनने में किसी तरह की कोई दिक्कत होती है, दर्द ज़्यादा होता है, या फिर आपको किसी तरीके का कान में इन्फेक्शन हो जाता है, कान पक जाता है, तो आप इस ट्रिक को ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। दोस्तों, अगर आपको आर्टिफिशियल गोल्ड ज्वेलरी पर पहनना बहुत ज़्यादा पसंद है तो पहनने से पहले एक काम कर लीजिएगा। हम सबके घरों में खाने में जो लहसुन यूज़ होता है उसका इस्तेमाल आपको करना है। तो यहाँ पर एक लहसुन की कली को छील लेना है और कभी भी अगर आप गोल्ड के यानी आर्टिफिशियल गोल्ड के झुमके पहनते हैं ना, तो सबसे पहले आपको एक लहसुन को इस तरीके से गोल्ड का जो ये झुमके का पीछे वाला हिस्सा है ना, इस तरीके से पे लगा लेना है, क्योंकि हमारा जो ये लहसुन होता है इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जिसकी मदद से अगर आपके कान भी पक जाते हैं या दर्द करते हैं गोल्ड की इस तरीके की आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनने के बाद, तो आप इस ट्रिक को ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। और अगर आपको ये इस तरीके का आर्टिफिशियल हार पहनने के बाद गले के आसपास किसी तरीके की एलर्जी हो जाती है या फिर छोटे-छोटे दाने निकल आते हैं, तो भी आप इस तरीके से इसको अप्लाई कर सकते हैं। एक बार आपको बढ़िया तरीके से इसका रस हल्का हल्का आपको इस तरीके से रगड़ लेना है इसके ऊपर, जिससे कि आपकी बॉडी पर किसी भी तरीके के ना दाने बिल्कुल भी नहीं होंगे, क्योंकि हर तरीके के दाने को, एलर्जी को जो हमारा लहसुन है ये ख़त्म करता है और आप बिना किसी टेंशन फ्री होके इस गोल्ड की ज्वेलरी को पहन सकते हैं। तो I hope कि आपको ये तरीका भी बेहद पसंद आएगा, क्योंकि जिन लोगों को गोल्ड की इस तरीके की ज्वेलरी पहनना पसंद है ना, उनकी ये टेंशन हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं अगली यूज़फुल ट्रिक। दोस्तों, हम सभी के घर में कई बार ना चाय पत्ती के पैकेट्स आते हैं और हम क्या करते हैं, चाय पत्ती का पैकेट खोलकर शुरू करते हैं और सारा का सारा चाय पत्ती का पैकेट डब्बे में डाल देते हैं। लेकिन दोस्तों, इससे पहले ना हमें एक बहुत ही ज़रूरी काम है जो कि करना चाहिए और 99% लोग नहीं करते हैं, और वो ये है कि दोस्तों, कभी भी अगर आप चाय पत्ती का नया पैकेट खोलने के लिए जा रहे हैं, अगर आपके घर में भी चाय पत्ती का पैकेट है ना, तो सबसे पहले कट करके ना एक ये काम ज़रूर कर लीजिएगा। कभी भी चाय पत्ती का पैकेट लेकर आते हैं ना, सबसे पहले एक लीजिए बर्तन, कोई भी प्लेट या थाली ले लीजिए या छोटी कोई परात, उसके बाद ले लीजिए आटा छानने की कोई भी छलनी और उसके अंदर आपको ना इस तरीके से चाय पत्ती को थोड़ा सा छान लेना है।
आप सोचेंगे कि इसको छानने की क्या ज़रूरत है, ये कोई आटा थोड़ी है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन आप देखेंगे ना, छानने के बाद इसके नीचे आपको छोटे-छोटे बुरादे दिखेंगे, जो अक्सर आपने चाय पीने के बाद नीचे के तले में महसूस किए होंगे, जो कि अक्सर हमारे मुंह में आ जाते हैं और बिल्कुल चाय का टेस्ट ख़राब कर देते हैं, है ना। तो ये रेत जैसा मुँह के अंदर लगता है लास्ट में जो चाय बचती है। और दूसरा दोस्तों, कभी भी जब हम चाय का पैकेट लेकर आते हैं ना, तो हमारी आदत होती है थोड़ा सा बचाने की, ताकि हम दूसरी बार भी इसको यूज़ कर सकें। तो उसके लिए पैकेट जो खुल चुका है, अब हमें सील पैक दोबारा से करना आता नहीं है, तो उसके लिए आप एक काम कर सकते हैं। यहाँ पर आप लेंगे एक चिमटा और इसको थोड़ा सा आप थोड़ी देर के लिए ऐसे गर्म कर लेंगे। और उसके बाद आपको करना क्या है, जैसा पैकेट आपको बाज़ार से मिला था ना, पूरा सील पैक हुआ, बिल्कुल वैसा ही आपको पैक कर लेना है। तो यहाँ पर आपको इस पैकेट को जो हमने कट किया था, इसके मुँह के ऊपर लगा देना है ये सिल्वर फॉइल। सिल्वर फॉइल को हमने इसलिए लगाना है दोस्तों, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट पन्नी पर लगाएंगे ना, तो ये पन्नी पे जो है ये चिमटा बिल्कुल चिपक जाएगा और वो पन्नी जो है पूरी तरीके से पिघल जाएगी। तो जो सिल्वर फॉइल है इसका इस्तेमाल करना है इसको बढ़िया तरीके से सील पैक करने के लिए। इसकी मदद से आप देखेंगे कि बिल्कुल अच्छे से पैक हो जाएगा और इसमें से चाय पत्ती या कोई भी खाने पीने का सामान बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। तो अगर आपके पास भी इसी तरीके का कोई, कोई भी खाने पीने का पैकेट हो ना, तो आप इस ट्रिक को यूज़ करिएगा इसको बढ़िया तरीके से सील करने के लिए। तो I hope कि आपको ये ट्रिक भी यूज़फुल लगी होगी। तो दोस्तों, ये कुछ छोटी-छोटी ऐसी ट्रिक्स हैं जिनका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपकी लाइफ तो आसान होती ही है, साथ ही साथ आपके काम भी बेहद आसान हो जाते हैं और इन टिप्स के ऊपर आपको एक रुपया भी खर्च नहीं करना पड़ता। I hope कि आपको ये सारी टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो रोज़ की तरह लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए फिर दोस्तों, मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ कुछ नई टिप्स के साथ। तब तक के लिए हर हर महादेव।